Assalamualaikum dear students, मेरा नाम है तैमूर परवेज और आज हम स्टार्ट करते हैं AutoCAD 2015 में लेसन नमबर 41 आज के इस लेसन में हम ट्रिम के ओपर काम करेंगे ट्रिम कमांड क्या ओती है और इस पर किस तरह काम किया जाता है और ट्रिम कमांड师 पहाँ के बहुत इंपॉर्टेंट कमांडे है आपके AutoCAD में ड्राइंग्स मनान हमे और यह AutoCAD के ड्राइंग्स में तक्रिवद आपको 75% इस करनी परते है absolument 75% आपको ट्रिम कमांड यूज करनी परते है त्रेम एक्स्टेंड यह कमांड जो है. jee, modify की, यह आपको बहुत ज़्याद़ यूज करने पढ़ते हैं. उसके रहवा, आपको जो modify, modify जतनी भी tools है, वो सारे ज़ारे आपको बहुत ज़्याद़ यूज करने पढ़ते हैं, कोई भी object में modification करने के लिए, अगर object कोई बनाया है कोई जिस की है उसमें changing लाने के लिए या उसमें आपने object को एक modification करने के लिए आप उसमें use करते हैं तो students, आज किस command की तरफ चलते हैं, trim command की तरफ, trim command जो के बहुत important command है तो उसके लिए मैं auto get को open करता हूँ, new drawing लोगा, f7 प्रिस करके guide lines को हतम करूँगा और trim की जो short command होती है, वो होती है tr enter, tr enter trim के लिए होती है और unit set करता हूँ अभी, engineering, 0 foot 0 inch, ok, dimension के लिए d enter, modify, architecture, sorry, engineering, 0 foot 0 inch, ok, set current close, ok, अब हम trim के उपर काम करते हैं, trim command क्यों होती है, उस पर काम कैसे किया जाते है इसके लिए मैं एक rectangle लेता हूँ, तो आप देखेगा, rectangle के उपर ये command अप्लाए होती है ये command अवेशा, cross, जहां से कोई lines आपस में, आपस को intersect कर रही हो, या पर cross कर रही हो, तो वहाँ पर ये command apply होती है, वहाँ पर ये काम करती है, इसके लेक्टैंगल लेता हूँ, एक, एक, एल इंटर, अब मेरे पास ये देखें, ये वली line हैं से intersect कर रही है, इसको, ये line intersect कर रही है, तो इस line को खतम करने के लिए में trim command यूज़ कर सकता हूँ, यहाँ पर tr, इंटर करता हूँ, शॉर्ट कुमांदे टी र, उसके लब आप यहाँ पर जाके तो आप यहाँ पर देखें यह ट्रिम कुमांद आपको अप्लाए क्यों नज़र आ रही होगी, ट्रिम के साथ नीचे एक्स्टेंड, एक्स्टेंड के उपर इंचलें नेक्स लेसें में काम कर करता हूँ, ट्रिम कुमांड अप्लाए नहीं होगी, क्योंके टी र, डबल इंटर से वापस ट्रिम कुमांड अप्लाए होती है, डबल इंटर करें और अप्लाए करें, देखें अप्लाए होगी, ट्रिम होगी, ट्रिम होगी, अब यह जो एरिया यह ट्रिम नहीं होगा, होगा क्योंकि इसको कोई भी line intersect नहीं कर रही इसके लिए आप क्या करेंगे select करेंगे इस line को delete कर देंगे उसके लगा trim command जो apply होती है वो होती है पर बस फ़र्जब पर लेको लाइन लेता हूँ I'll enter करता हूँ आप object को select करें tr double enter करें नहीं होगी इस तर टी आर double enter और यहां से अपने subject को select करेंगे आप इसको trim कर दें देख सकते हैं तो यह है आप subject trim हो गया अब यही trim को मांद जो आपके पास एक में for example rectangle के ओपर मैं apply करूंगा नहीं होगी मैं circle के ओपर apply करना चाहरा हूँ टी आर double enter तो circle में कहीं भी apply क्योंके circle में कोई intersect point है ही नहीं उसके लिए पहले इंटर करें अब इसमें यह वाला area intersect हो रहा है तो इसको आप trim कर सकते हैं टी आर double enter करें double space है double enter तो आप देखें यह वाला area trim हो गया अब इसको भी trim करना चाहरा है trim नहीं हो रही तो आपको सिर्फ arc चाहिए तो आप क्या करें यहां से इसको delete कर दें देख सकते हैं यह भी trim होगी उसके लाब पॉलिगान shape है P.O.L. enter करता हूँ number of sides 5 देता हूँ first five so trim कर तो टी यार डबल इंटर trim होगी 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 और trim होगी देख सकते हैं क्योंकि यह area जो पॉलिगान shape है पॉलिगान shape में आप इसको trim कर सकते हैं जबके circle या rectangle है right angle में आप जाएं tr double enter करें आप देखें trim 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 और यह line है यह intersect नहीं होगी तो इसको trim नहीं कर सकते हैं जबके polygarn में जो intersect होगी तो इसको trim कर सकते हैं circle को भी आप trim नहीं कर सकते हैं लेक्टर में काम करेंगे next lecture में हम देखेंगे extend क्या होती है और trim आप copy object बिनाते हैं आप और trim कमांड कहां कहां use होती है for example एक में एक area यह है और पस एक दिवार है दर्वाजा इसमें से निकानना चाहरे हैं आप L enter F8 trim TR double enter देखें यह मेरा area में दर्वाजा के लिए छोड़ दिया दिवार और यह बीच में दर्वाजा के लिए बने जगा छोड़ दी तो यहां पर इस area के लिए ऐसी जगह के लिए आप trim कर सकते हैं यहां से L enter मैंने यहां से यह बना area मेरे पास TR double enter करता हूँ और इसको delete कर देखें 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 देख सकते हैं इस तरह का बने अरिया बना लिए है तो आप यहां पर इस तक shape से बनाने के लिए trim यूज़ कर सकते हैं या पर आप for example में यहां से L enter करता हूँ फिर L enter करता हूँ इस चीज़ों को trim करना चाहरा हूँ तो TR double enter देख सकते हैं यह मैंने इस तरह के shape बना ली तो आप यहां पी सारी shapes बनाने के लिए trim count यूज़ कर सकते हैं जो के और किसी तरीके से नहीं बनती आप यहां से इसको trim कर सकते हैं यहां पर मैं एक P.O.L. Polygon लेता हूँ number of sides 5 थी है मैंने click करता हूँ click करता हूँ poly लेन लेता हूँ P.L. Enter एक star की shape बनाने हैं मैंने for example tr double enter tr double enter tr double enter tr double enter देख सकते हैं एक star की shape बन गी तो यह काफी सारी जगा पर आप यूज़ कर सकते हैं trim command को यहां पर भी आप चाहें आप यह आप इसको यूज़ कर सकते हैं तो अभीद करता हूँ आपको इस lesson की समझ आई हो कि इंशारण next lesson में मिलेंगे तब तक अपने ख्याल लखेगा अपनी द्वाँ में याद लखेगा और इन lesson को बार बर काम कीज़ेगा बार बर इन पर प्रैक्टिस कीज़ेगा तक आप असानी से और अच्छे तरीके से आप एक professionally कोई drags बना सकें next lesson में मिलते हैं तब तक अपना ख्याल लखेगा खुदा हाफिस